देश के अलग-अलग हिस्तों से देखे जरा समझे इसको आफ़त की ये बरसाथ है क्योंकि सालाब का ये प्रहार देरादोन, कांगरा, प्रियाग राज, कट्रा जम्मू और मंडी की ये तस्वीर देरादोन में नदिया किस तरह से खौफनाक रूप अभी धारन की हुई है वो देखे और प्रियाग राज की भी आप तस्वीर देख रहे हैं जोरदार बारिश के बाद इलाका जलमगन और वह पर प्रशासन ने अलट जारी किया है साथी कट्रा जम्मू की बात करें लगतार दीररात बारिश यो ही उसके बाद ये तस्वीर एक आई है सामने बागेश्वर से किस तरह से ये देखे लैंड स्लाइड वयावा तस्वीर देखे जड़ा बहुत ही खौफनाग बहुत ही खतरदा कि ये मंज़र बागेश्वर की ये तस्मीर स्टेट हाईवे पर लैंड स्लाइड बहुत ही भयाना अच्छी बात वाहत की बात ये रही कि उस वक्त कोई गारी आसपास से नहीं गुजर रही थी और ये देखे इसके चपेट में आने के बाद क्या हो तो सलाव से सेमे हमाचल के कई जिले साथ ही उत्रा खंडेराद उनकी बात करें ये तस्वीर यहां पर आईए देखे किस तरह से ये सलाव का सत्व हम देख पा रहे हैं और किस तरह से जब क्योंकि इलाके में भारी बारेश हो रही है और इसकी वजल से हर अलाका जल्मगन है जहां भी नदी को और पानी को रास्ता मिल रहा है वो उस तरफ मुल रहा है अपना देखा बदल रहा है और ये देहरादुन की तस्वीरे अपने आप में बहुत कुछ कहानी बया कर रही है तस्वीर के माधिम से भी आप समझ सकते हैं कि क्या अभी हालात हैं इलाके में जो लोग हैं वो अपने घरों में ही अभी हैं प्रशासन में भी अलट जारी किया है कि आने वाले कुछ वक्त में ही अभी बारिश के सभावना है और अभी बारिश लगतार हो रही है रुक-णुक कर कई घंटों से फिचले वो बारिश हो रही है और इसकी वज़त से ही हलात बने हुए है और ये जो तस्मीर देख रहे हैं अजो इस वाक्त ये जम मो कश्मीर के रियाशी की ये तस्मीर हैं देखे जरा ऐसा लग रहा है जैसे कहीं बादल फट गया फतरनाथ कसले यह यह फ्लैस फ्लैश फ्लैट की तस्वीरें और बड़े बड़े पत्तर को यह अपने साथ बहा करने जाए देखे ज़रा और अब यह जो तस्वीर देख रहे हैं खतरनाख तस्वीर चमबा की तस्वीर है थोड़ी दिर पहले आपको दिखा रहे थे लेकिन बहुत ही खतरनाख तस्वीर है बहुत डरावनी तस्वीर है रेलवे का पुल किस तरह से पानी में समा गया उसकी यह बानगी वह ही एक तस्वीर देखे क्योंकि यह पुल अपने आप में इतिहास को समेटे हुए इतिहासिक पुल है अंग्रेजों के जमाने का यह पुल है जो की धाराशाई हो गया है चमबा हिमाचल प्रदेश की तस्वीर पहले तस्वीर देखे फिर इस पर आगे भी बताएंगे क्योंकि यह बहुत काम का पुल था हिमाचल प्रदेश को पंजाब से जोड़ता था कई इलाके की लोग इससे फायदा उठाते थे लेकिन अब यह पुल पानी में समा गया देखे